दिल्ली में UNICEF के और से Social Behavior Change Communication पर एक सेमिनार का आयोजन किया गया जिसमें देश के अलग-अलग कौन से आई गणमान्य लोगों ने नहीं सिर्फ भाग लिया बलकि अपने अनुबह और अपनी समस्याओ को भी समंच के माध्यम से लोगों के सामने रखा इस सेमिनार के पीछे UNICEF का मकसद रहा है कि लोगों के बीच में रहकर लोगों के वहवार को समझा जाए इसके बाद जैसे ही वो रियक्ट करते हैं उस परशोद करके इसमें सुधार किया जाए इससे कई चीजों में बदलाओ भी देखने को मिला है खास करून जगहों पर जहां पर समाज कई सारी कुरूतियों से जूज रहा हो हम जितना ही सर्विस देन अगर फील में सर्विस हो अगर माता और पीता उस सर्विस में उनका कॉंफिदेंस ना हो अगर वो उसका इंपोर्टन्स नहीं समझे तो फिर वो सर्विस देने तो नहीं आएंगे इसलिए सर्विस भी चाहिए और कम्यूनिकेशन भी चाहिए सो दिए चुल्डरन कें गेट बेनिफिट अब रहे हैं कारिकरम में आई राजिस्तान से आई महिला सरपंच सुश्मा मेगवाल और अरविंद होजाने बताया कि उनके यहां बाल विवा एक बहुत बड़ी समस्या थी लेकिन इस कारिकरम को अपनाने के बाद साथ ही खुद से किये गए परियासों से आज वहां के हालात बदल रहे हैं बाल विवा लगबग बंद हो गए हैं यह अपने आप में एक बड़ी उपलब्दी है और जब मेरी शादी हुई तो ससुराल में मैं जैसल सर में आई जैसल सर में आकर मैंने यही देखा कि मैं वहां चोड़के उससे जहदा मत्रव बढ़ जड़के यहां था लड़कियों को बाहर नहीं निकाला जाता था महिलाएं जब पुरुश को देखती तो वह जैसल सब्सक्राइब करें और यहां कुछ ऐसा करूंगी तो इन सब लोगों को एक दिन मुझे विश्वास जरूर होगा बाल विवाह का मुद्दा है उस पर हम लोग काम कर रहे हैं और यहां पर भी आज बात हुई हमारे सरपंच और हमारे दूसरे कारकरता नहीं बाल वि सकती हैं युनिसेफ भी इसी मकसद से कारिकरम चला रही है आए हम सब इसके साथ जुने और अच्छे भारत का निर्मान करें भारत चोहान दिल लिए